Hello to all of you, आपका the modern thing में स्वागत है। इस video के माध्यम से मैं कृषि मित्र आपको वाटर सॉल्युबल fertilizer अर्थात घुलनशील उर्वरक को फसल पर कब स्प्रे करना है तथा कौन सा उर्वरक लेना है, कितना लेना है, इसके बारे में सारी जानकारी दूंगा। कृपया video पूरा देखें, ध्यान से देखें। आइए video शुरू करें। इस video में मैं आपको N P K, K N O three, M A P, M K P, S O P के बारे में पूरी जानकारी दूंगा तथा इनका फुल नाम भी बताऊंगा तथा इनका उपयोग फसल पर कब किया जाता है इसके बारे में बता। npk फसल के लिए अति आवश्यक होता है, जिसमें नाइट्रोजन, फास्फेट, पोटाश तीनों उपयुक्त होते हैं। npk fertilizer 19-19-19 यह एक स्टार्टर ग्रेड उर्वरक है, जिसमें नाइट्रोजन सभी तीनों रूपों में एमाइड, अमोनियाई, नाइट्रेट के रूप में उपयुक्त होती है, जिसमें तीनों मैक्रो पोषक तत्व होते हैं, जिसमें नाइट्रोजन 19%, फास्फेट 19%, पोटास 19% उपयुक्त होता है। यह 19-19-19 जड़ के अच्छे विकास व पौधों की वृद्धि के लिए उपयुक्त होता है, फसल की शक्ति को बढ़ाता है, स्वस्थ फसल को उगाने में सहायता करता है। कपास में स्प्रे का समय 10 से 35 दिन, मात्रा 100 ग्राम प्रति पंप या 1 केजी 100 लीटर। सोयाबीन में स्प्रे का समय 15 से 35 दिन, मात्रा 100 ग्राम प्रति पंप या 1 केजी 100 लीटर। वैसे तो छिड़काव तो सभी फसलों में उपयोगी है।
K N O three, क्या आप जानते हैं के एन ओ थ्री क्या होता है? K N O three potassium nitrate होता है, जिसे हम तेरह जीरो पैंतालीस के नाम से जानते हैं। आपने सही सुना, जिसे हम तेरह जीरो पैंतालीस के नाम से जानते हैं। इसमें दो पोषक तत्व होते हैं, नाइट्रोजन व पोटेशियम। तेरह जीरो पैंतालीस अर्थात के एन ओ थ्री में नाइट्रोजन नाइट्रेट फॉर्म में व उच्च घुलनशील पोटाश होता है। तेरह जीरो पैंतालीस का उपयोग हम फूल आने के बाद और पकने के समय में करते हैं, जो शर्करा गठन में सहायक होता है।
कपास में स्प्रे का समय 40 से 50 दिन, मात्रा 100 ग्राम प्रति पंप। मूंगफली में स्प्रे का समय 45 से 60 दिन, मात्रा 100 ग्राम प्रति पंप। प्याज में स्प्रे का समय 45 से 60 दिन, मात्रा 100 ग्राम प्रति पंप। टमाटर में स्प्रे का समय 40 से 50 दिन, मात्रा 100 ग्राम प्रति पंप। लगभग सभी फसलों में स्प्रे के लिए उपयोग किया जाता है। M A P mono ammonium phosphate, जिसे हम बारह इकसठ जीरो के नाम से जानते हैं। आपने सही सुना, जिसे हम बारह इकसठ जीरो के नाम से जानते हैं।
इसमें दो पोषक तत्व होते हैं, नाइट्रोजन व फास्फेट, जो फसल में महत्वपूर्ण भूमिका अदा करते हैं। यह फसल के विकास के लिए अति उपयोगी होते हैं। बारह इकसठ जीरो का उपयोग नई जड़ों के विकास हेतु व तेज वानस्पतिक विकास हेतु उपयोगी होता है। प्रजननीय भाग व उर्वरक की वृद्धि को बढ़ावा देते हैं। इसका लाभ फूलों की गिरावट में कमी व अधिक फल लगने में सहायक होता है। नाइट्रोजन की कमी व फास्फोरस में समृद्ध होते हैं।
कपास में स्प्रे का समय 50 से 70 दिन, मात्रा 100 ग्राम प्रति पंप। सोयाबीन में स्प्रे का समय 45 से 60 दिन, मात्रा 100 ग्राम प्रति पंप। मूंगफली में स्प्रे का समय पैंसठ से पिचहत्तर दिन, मात्रा 100 ग्राम प्रति पंप। प्याज में स्प्रे का समय 60 से पिचहत्तर दिन, मात्रा 100 ग्राम प्रति पंप। यह स्प्रे हेतु सभी फसलों में उपयोग किया जाता है।
M K P mono potassium phosphate, जिसे हम जीरो बावन चौंतीस के नाम से जानते हैं। आपने सही सुना, जिसे हम जीरो बावन चौंतीस के नाम से जानते हैं। इसमें मुख्य पोषक तत्व फॉस्फेट व पोटाश होते हैं। यह पोषक तत्व फसल को आकर्षक व चमकदार बनाने में सहायता करते हैं। जीरो बावन चौंतीस का उपयोग फसल के खिलने से पूर्व व खिलने के पश्चात उपयोग किया जाता है। यह जीरो बावन चौंतीस फसल को उचित रूप से पकने व छिलके का रंग आकर्षक, गहरा, चमकदार बनाने में सहायक होता है। जीरो बावन चौंतीस एक वाटर सोलेबल fertilizer है जो फसल के लिए अति आवश्यक होता है। कपास में इसका स्प्रे 70 से 90 दिन, मात्रा 100 ग्राम प्रति पंप। सोयाबीन में स्प्रे का समय पैंसठ से पिचहत्तर दिन, मात्रा 100 ग्राम प्रति पंप। मूंगफली में स्प्रे का समय पिचहत्तर से पिचासी दिन, मात्रा 100 ग्राम प्रति पंप। लगभग सभी फसलों में स्प्रे के लिए जीरो बावन चौंतीस का उपयोग किया जाता है। S O P potassium sulphate, जिसे हम जीरो जीरो पचास के नाम से जानते हैं। जीरो जीरो पचास का उपयोग पौधों की वृद्धि व विकास के लिए अति आवश्यक होता है तथा पौधों की गुणवत्ता सुधार में उपयोग किया जाता है। जड़ों की समुचित वृद्धि व कोशिका दीवारें मोटी कर फसल को गिरने से बचाता है। जीरो जीरो पचास अर्थात पोटास जिन फसलों में समुचित मात्रा में होता है वह फसलें वांछित उपज देने के लिए अपेक्षाकृत कम पानी की आवश्यकता होती है।
मौसम के प्रतिकूल पोटाश जैसे सूखा, ओला वाला, कीड़े आदि से फसल के बचाव में मदद करता है। कपास में जीरो जीरो पचास का स्प्रे का समय 110 से 120 दिन, मात्रा 100 ग्राम प्रति पंप। जीरो जीरो पचास का सोयाबीन में स्प्रे का समय पिचासी से नब्बे दिन, मात्रा 100 ग्राम प्रति पंप। मूंगफली में जीरो जीरो पचास का स्प्रे का समय पिचासी से नब्बे दिन, मात्रा 100 ग्राम प्रति पंप।
अगर video अच्छी लगी हो तो the modern thing channel को सब्सक्राइब करें, लाइक करें तथा पास में बने बेल आइकन को प्रेस करें। video पूरा देखने के लिए धन्यवाद।